बॉलिवुड के सुपरस्टार अमिताब बच्चन और उनकी पतनी जया बच्चन का परिवार भारतीय फिल्म इंडस्ट्री में एक आदर्श के रूप में देखा जाता है हलाकि पिछले काफी समय से अभिशेक बच्चन और एश्वरिया राय के बीच तलाग की अपवाहें जोरो पर हैं इसी बीच अब एश्वरिया की सास जया बच्चन का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें उन्होंने एश्वरिया को एक बड़ी ही प्यारी सी सलहा दी थी दरसल कॉफी विद करण के एक एपिसोड में जब जया बच्चन से एश्वरिया के बारे में पूछा गया तो उन्होंने एश्वरिया को अपना दोस्त बताया था क्या है पूरा मामला चलिए आपको बताते हैं दरसल करंट जोहर के चर्ट शो कॉफी विद करंट में जया अपनी बेटी श्वेता बच्चन के साथ पहुचे थी इसी का ही एक वीडियो हाल ही में सुर्खियों में आ गया है जया बच्चन ने इस एपिसोड में अपनी बहु ऐश्वरिया राइबच्चन के साथ अपने रिलेशन के बारे में कुछ एसा कहा था जिसे सुनकर कई लोग हैरान रह गए थे साल 2007 में अभी शेक बच्चन से शादी करने के बाद एश्वरिया राई बच्चन और जया बच्चन का रिष्टा हमेशा ही चर्चा का विशे रहा है कई बार उनके रिष्टे को लेकर अपवाहें भी उड़ी लेकिन जया ने खुद इन अपवाहों का खंडन करते हुए कहा था कि उनका और एश्वरिया का रिष्टा एक दोस्त जैसा है जया बच्चन ने इस इंटरव्यू के दौरान कहा था वो मेरी दोस्त जैसी है अगर मुझे उन में कुछ ऐसा लगता है जो मुझे अच्छा नहीं लगता तो मैं उससे सीधे बता देती हूँ मैं उनके बारे में पीछे से कोई राजनीती नहीं करती अगर वो मुझसे सहमत नहीं होती तो वो भी अपनी राय खुल कर रखती है जया ने मजाकी अंदाज में कहा था मैं तो बूरी हो गई हूँ बस इतना फर्क है इस बयान से साफ है कि जया और एश्वरिया के रिष्टे में कोई भी जगडाया विवाद नहीं था बलकि दोनों के बीच एक समझदारी और दोस्ती का रिष्टा था फिलाल आप इस पर क्या कहते हैं हमें कॉमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर कॉमेंट करके बताएं ऐसी ही और खबरों से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें